नमस्कार, मैं रचना शर्मा Chardikla Time TV देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत करती हूं। आप देख रहे हैं haryana news. समाचार की शुरुआत से पहले एक नजर आज की मुख्य सुर्खियों पर। हरियाणा में 30 नवंबर तक सभी स्कूल कॉलेज बंद, हरियाणा सरकार का बड़ा फैसला। हरियाणा में संक्रमण की बिगड़ी स्थिति, एक दिन में 3000 से ज्यादा मिले संक्रमित। छठ पूजा के आखिरी दिन हरियाणा के शहरों में भी व्रतियों ने दिया अर्घ, श्रद्धालुओं ने विधि विधान से की पूजा अर्चना। और अब समाचार विस्तार से। हरियाणा में वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए खट्टर सरकार ने बड़ा फैसला किया है। हरियाणा सरकार ने महामारी की स्थिति के मद्देनजर 30 नवंबर तक सभी सरकारी और निजी स्कूलों को बंद रखने का फैसला किया है। बता दें कि हरियाणा में महामारी का कहर जारी है। वायरस का सबसे ज्यादा असर स्कूलों में दिखाई दे रहा है। हरियाणा के स्कूलों के बच्चे लगातार वायरस का शिकार हो रहे हैं। स्कूली बच्चों के साथ शिक्षक भी पॉजिटिव आ चुके हैं और ऐसे में सीएम मनोहर लाल ने कहा था कि वायरस स्कूलों में प्रवेश कर गया है तो इस पर गंभीरता से पुनर्विचार करेंगे कि स्कूल खुले रखें या बंद करें। फिलहाल हरियाणा सरकार ने 30 नवंबर तक सभी सरकारी और निजी स्कूलों को बंद रखने का फैसला किया है। हरियाणा में संक्रमण की स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है। पहली बार हरियाणा में एक दिन में 3104 संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि 25 और मरीजों ने दम तोड़ दिया है। हरियाणा में अब कुल संक्रमित मरीजों की संख्या 2,12,355 पर पहुंच गई है, जिसमें 1,90,067 मरीज ठीक हो चुके हैं, जबकि 20,150 मरीज अभी भी वायरस से ग्रस्त हैं। प्रदेश में अब तक इस संक्रमण से कुल 2,138 मरीज दम तोड़ चुके हैं। लोक आस्था के महापर्व छठ के अवसर पर शनिवार प्रातः देश भर में उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया गया। इस दौरान हरियाणा के शहरों में भी रह रहे पूर्वांचल के लोगों ने धूमधाम से पर्व मनाया। छठ मैया को समर्पित छठ व्रत करने वाले श्रद्धालुओं ने विधि विधान से पूजा अर्चना की और कड़ाके की ठंड के बावजूद नहर के ठंडे पानी में खड़े होकर भगवान सूर्य नारायण को अर्घ दिया। सिरसा में भी शनिवार सुबह सवेरे पूर्वांचल के सैकड़ों लोग अपने परिवार के साथ उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के लिए पहुंचे। हालांकि छठ पर्व को लेकर इस बार संक्रमण के चलते रात्रि जागरण इत्यादि का आयोजन नहीं किया गया। वहीं नहर के घाट पर शनिवार प्रातः में पुलिस बल तैनात रहे और वे श्रद्धालुओं को निश्चित दूरी बनाए रखने का आह्वान करते हुए दिखाई दिए। जिले के कांचवा गांव में सरदार पटेल पुस्तकालय में हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी पंचकुला के डिप्टी चेयरमैन सरदार गुरविंदर धमीजा ने शिरकत की। उन्होंने यहां आकर इस पुस्तकालय का निरीक्षण किया और कहा कि गांव खाचवा में उनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई और इस गांव के स्कूल की बदौलत ही उनका सैनिक स्कूल में चयन हुआ था। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने गांव काचवा में पुस्तकालय का निर्माण करवाकर जो यहाँ के बच्चों को सौगात दी है वह काबिल तारीफ है। इसके लिए उन्होंने मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का आभार व्यक्त किया। वहीं उन्होंने सरदार पटेल पुस्तकालय में मुख्यमंत्री मनोहर लाल के मौखिक आदेश पर 200 पुस्तकें हिंदी, 50 पुस्तकें उर्दू व 100 पुस्तकें पंजाबी गांव काछवा के बच्चों के लिए पढ़ने के लिए दी हैं।
हरियाणा बिजली बोर्ड जो जीवन में पहली बार प्रॉफिट में आया माननीय मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर जी की अगुवाई में, उस पैसे में से 20 लाख रुपए की देन के साथ ये लाइब्रेरी काछवा के बच्चों के लिए तैयार हुई है। इस बात के लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री, बिजली बोर्ड दोनों को, शत्रुजीत कपूर जी को और साथ में अपने अश्विनी रेजा जी को, पूरी टीम को इस बात की बधाई देता हूँ। इसके बाद जो आपने अभी सवाल पूछा है बुक किसने भेजी है, ये बुक हरियाणा सरकार की पंजाबी एकेडमी, उर्दू एकेडमी, साहित्य एकेडमी जिसको हम हिंदी एकेडमी भी कह सकते हैं, और संस्कृत एकेडमी, चार एकेडमियों की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री के मौखिक आदेश पर काछवा के बच्चों के पढ़ने के लिए भेजी गई है।
निसी में ब्लॉक समिति की दुकानों का बिना नक्शा निर्माण कार्य किया जा रहा था। नगर पालिका प्रशासन ने मौके पर पहुंचकर कार्य को बंद करवाया और इस दौरान दुकानदारों और नपा कर्मचारियों की नोकझोंक हो गई। नपा प्रशासन ने खालिद राम व अन्य सामान को अपने कब्जे में लेकर ट्रैक्टर ट्रॉली में रख लिया और इस कार्रवाई को देखते हुए दुकानदार ज्यादा भड़क गए और उस सामान को नीचे उतारकर निसिंग गोंदर रोड पर रखकर जाम लगा दिया। उन्होंने नगर पालिका के खिलाफ जमकर नारेबाजी की।
कब्जे में ले लिया था और दुकानदारों ने अपना सामान है जो अपना नीचे उतार रहे हैं।
रायपुर रानी में छठ पूजा के मौके पर त्रिलोकपुर चौक पर स्थित अग्रवाल धर्मशाला में छठ पूजा का त्योहार धूमधाम से मनाया गया। सभी महिलाओं ने परिवार में सुख शांति के लिए व्रत रखा और फिर शाम को ढलते हुए सूर्य को अर्घ देकर पूजा पाठ किया और अपना व्रत खोला। छठ मना रही महिलाओं ने बताया कि इस बार महामारी की वजह से हमने अस्थायी खड्डा बनाकर पानी भर के सूर्य को अर्घ दिया और घर पर ही पूजा पाठ किया। बाल विकास और महिला राज्य मंत्री कमलेश ढांडा कलायत पहुंची। इस दौरान उन्होंने वाटर टेस्टिंग मोबाइल लैब का उद्घाटन किया। इस दौरान पत्रकार वार्ता में मंत्री कमलेश ढांडा ने बताया कि यह मोबाइल वैन गांव-गांव जाकर पानी का टेस्ट करेगी। वहीं कलायत रेस्ट हाउस में राज्य मंत्री ने लोगों की समस्याएं भी सुनी।
वाटर टेस्टिंग वैन है, इसको लेकर आज हमारे कलायत हलके के 66 के 66 गांव में, ये गांव हर एक गांव में जाकर पानी की गुणवत्ता को देखेगी, टेस्ट करेगी, इसमें क्या गुण है, क्या इसमें कमियां हैं। और ये जो स्कीम है, योजना है, ये केंद्र की सरकार की आदरणीय मोदी जी की स्कीम है, जो हर घर को नल और नल में स्वच्छ जल। तो इसको लेकर हमारे कलायत हलके में, जैसे अब एससी साहब ने बताया,
18.5 करोड़।
18.5 करोड़ के काम इस पे शुरू हो चुके हैं। जल्दी ही इस पे ये सब मतलब हो जाएंगे और जल्दी ही जो इनका 42.5 करोड़ का, लगभग 43 करोड़ के करीब का अभी एस्टिमेट बन के तैयार हो गया है, इस पे भी जल्द काम शुरू हो जाएगा।
42 करोड़।
उचाना उपमंडल के गांव करसिंधु के राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक सरकार ने 30 नवंबर तक स्कूलों को बंद कर दिया है। उसे लेकर स्कूल ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। स्कूलों में बच्चों की पढ़ाई को देखते हुए बच्चों को कक्षाएं ऑनलाइन दी जाएंगी, जिससे उनकी पढ़ाई पर कोई असर न पड़ सके।
शिक्षा विभाग का फैसला आया कल कि अभी 30 नवंबर तक स्कूलों को बंद रखा जाएगा कोरोना को देखते हुए।
तो बच्चों की पढ़ाई पर तो देखो बिल्कुल बुरा असर इसमें पड़ा है, नुकसान बहुत ज़्यादा है बच्चों को। लेकिन हम अपने लेवल पर बच्चों को ई लर्निंग के माध्यम से पहले भी लॉकडाउन के अंदर पढ़ाते रहे हैं और अब भी हमारा कार्य जारी रहेगा। और स्कूलों में क्योंकि अभी बोर्ड के एग्ज़ाम भरे जाने हैं, फैमिली आईडी के आदेश ऊपर से है बनवाने के बच्चों के और टीचर्स के, वो हम वन बाई वन करके पेरेंट्स आते हैं, बच्चा भी अगर कोई साथ आता है बोर्ड के फार्म के लिए उनके सिग्नेचर लेने होते हैं, तो हम वो काम भी जारी रखे हुए हैं। विद्यालय का काम भी ना रुकने पाए।
फिलहाल haryana news में इतना ही। तब तक के लिए देखते रहिए Chardikla Time TV और मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।